हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? मोस्ट वेलकम आपके अपने परिवार वीएनआर परिवार में। मैं प्रहलाद फिर से हाजिर हूं लेके आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है हीट एयर ओवन। ये लैब के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वैसे भी आप देखेंगे तो आपके घर पे भी छोटा सा ओवन दिख जाता है, लेकिन वो नॉर्मल ओवन है। हमारे लैब वाला थोड़ा सा स्ट्रांग होता है। जितने भी जूलॉजी पढ़ रहे हैं लैब में आप जरूर देखे होंगे। चलते हैं, आज हम लोग क्लियर कर लेते हैं कि हीट एयर ओवन क्या है। इसका क्लास आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो शायद आपको ना मिले, लेकिन बच्चों का रिक्वेस्ट आया था कि सर ओवन दे दीजिएगा, तो आपको अपने ऐप के अंदर तो ये मिल ही जाएगा आपके कोर्स के अंदर सीरियल बाय सीरियल पे, लेकिन ये वीडियो हम यूट्यूब पे प्रमोट कर दे रहे हैं ताकि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी थोड़ा थोड़ा बेनिफिट हो सके और आप अच्छे तरीके से स्टडी कर सके बेनिफिशियल तरीके से VNR Classes के साथ जुड़कर। यदि आप अभी तक आपके साथी कोई भी हमारा सब्सक्रिप्शन, अ, नहीं लिया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा यूट्यूब के, आप वहां पे जरूर जाके सब्सक्रिप्शन अटेंड कर सकते हैं एंड आगे की सही तरीके से पढ़ाई ले सकते हैं। इसकी बुक रिलीज हो चुकी है तो आप बुक के लिए भी बोल सकते हो कि सर ये वाला बुक हमको चाहिए, तो हमारी टीम आपको प्रोवाइड करने की पूरी जिम्मा लेती है और विद इन पंद्रह दिन के अंदर आपके घर तक पोस्ट ऑफिस एंड बाकी मटेरियल के साथ पोस्ट ऑफिस मिल गया तो ठीक ठाक, नहीं तो कोरियर के साथ तो पहुंच ही जाएगा आपके घर बुक। तो चलते हैं, आज हम लोग पढ़ लेते हैं हीट एयर ओवन के बारे में। मोस्ट वेलकम आपके अपने परिवार में। गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं सभी को बोल रहा हूं। चलते हैं, देखो ये प्यारा प्यारा हमारा लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल, Facebook Page पे ये हमारा वीडियो देख रहे हैं तो अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक चेकआउट करने के बाद आप हमारे एंड्रॉयड ऐप को जरूर डाउनलोड करिए। हम देते हैं इंडिया के सबसे लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म जहां पे हम सिखा सकते हैं आपको जूलॉजी, बॉटनी। अभी तक अगले नेक्स्ट ईयर हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको केमिस्ट्री भी सीखने का मौका मिले और फिजिक्स, मैथ, हम सारा सब्जेक्ट लेके आए आपके अनुरोध पे। चलते हैं, आपका प्यार हमारा मोटिवेशन है, तो प्यार बनाए रखना, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलते हैं, यहां पे बात करते हैं हीट एयर ओवन का इंट्रोडक्टिव पार्ट्स। इंट्रोडक्शन रखना जरूरी है भैया, कोई आएगा घर पे तो ऐसे ही थोड़ा ना हाल चाल डायरेक्ट उसे पूछ दिए कि क्या करने आए हो, ये नहीं होता। पहले पूछो मम्मी पापा भाई भाभी कैसे हैं, सबके बारे में। तो वैसे हम पढ़ेंगे हीट एयर ओवन के बारे में कि इसका नॉर्मल इंट्रोडक्शन कैसे लिख सकते हैं। आपको जरूरी सूचना बता दें कि ये class MSc first year second year के लिए एंड हमारे बीएससी फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के लिए एंड जो हमारा एनुअल कोर्स था उसमें हमारा जो थर्ड ईयर है उसके लिए एंड सीएसआईआर नेट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा होता है heat air oven. Most important है, लैब के लिए भी आप इसको देख सकते हो कैसे यूज करना है, क्या क्या पार्ट्स होते हैं, कौन कौन कैसे काम करता है, सबको एक्सप्लेन किया जाएगा। टाइम 45 मिनट दे रहा हूं, उसके अंदर ही काम हो जाना चाहिए। चलते हैं, सबसे पहले फर्स्ट टॉपिक हमारे पास आता है हमारा हीट एयर ओवन। जो हीट एयर ओवन है, सबसे पहले इसका जो कॉमन यूज होता है वो ड्राई हीट के लिए होता है। कैसा? ड्राई हीट के लिए होता है। ड्राई हीट जो, अ, स्टेबला-, स्टेबलाइजर होता है, क्या स्टेलाइजर होता है, तो स्टेलाइजर के रूप में हम लोग इसको यूज करते हैं। तो ड्राई हीट स्टेलाइजर्स जो है वो एक कंट्रोलिंग मेथड होता है जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को कंट्रोल करता है। यानी कह सकते हो कि ये एक ऐसा उपकरण है, क्या एक ऐसा उपकरण है जिसको हम लोग, जिससे हम लोग क्या करते हैं, शुष्क हवा निकालते हैं, सूखी गर्म गर्म हवा निकालते हैं। और ये जो गर्म हवा होता है वो हमारे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, क्या होते हैं, हमारे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को नियंत्रित करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। कह सकते हो कि इसके अंदर रखने वाले पदार्थ को हम लोग किसी न मतलब किसी भी तरीके से कह सकते हो कोई भी इफेक्ट नहीं आता। यदि हम लोग ओवन के अंदर कोई भी सामान, कोई भी मैटर, कोई भी लैब और रिक्वायर्ड मटेरियल यदि हम उसमें डाल देते हैं तो हमारा वो सुरक्षित रखता है उस पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, चाहे हमारा बैक्टीरिया हो, चाहे फंगस हो, एनी वन वायरसेस हो, वो कोई भी उस पर अटैक नहीं कर पाता। ठीक, इसलिए हम कह सकते हो कि इसको हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कंट्रोल के लिए लगातार अपने लैब के अंदर यूज कर रहे हैं, हॉस्पिटल के अंदर यूज कर रहे हैं। ठीक, तो चलते हैं, सबसे पहले बात करते हैं भैया ये करता क्या है। तो बताता है कि ये एम्प्लॉय मतलब ये लगातार निर्धारित करता है, नियोजित करता है किसको, टेम्परेचर को, भी हायर टेम्परेचर को। सबसे बड़ी बात कर रहा है ये हायर टेम्परेचर को आ, कहीं ना कहीं प्रोड्यूस करता है। जो उसका टेम्परेचर होता है वो 160 से लेकर 180 डिग्री सेल्सियस होता है। मतलब नॉर्मल टेम्परेचर नहीं, नॉर्मल टेम्परेचर से आठ गुना ज़्यादा टेम्परेचर ये लगातार देता रहता है। 160 से 180 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर लगातार ये क्या करता है, बाहर निकालता है। और ये जो बाहर होता है इसको कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि इसके अंदर एक्सपोजर होता है, रिक्वायर्ड एक्सपोजर लगे होते हैं, टाइमर लगे होते हैं दो घंटे का। क्या कहने का मतलब इसका है कि ये दो घंटे, यानी कोई भी सामान यदि इसके अंदर रखा जाता है तो दो घंटे तक हम क्या करते हैं, एक्सपोजर को सेट आउट करते हैं और वहां पे मटेरियल रख देते हैं और अच्छे तरीके से वो काम कर रहा होता है। ठीक, इस चीज को ध्यान देना। और यहाँ पे डिपेंड करता है, क्या डिपेंड करता है हमारे पास कि जो एक्सपोजर लगाया जा रहा है वो कैसा है, ओपन सिस्टम में लगा रहे हो कि क्लोज सिस्टम में लगा रहे हो, क्योंकि हमारा जो ओवन का दरवाजा है, अभी हम दिखाएंगे आपको पिक्चर्स में, तो ओवन का जो दरवाजा है वो हमारा यदि क्लोज है तो मटेरियल थोड़ा जल्दी गर्म होगा। यदि वो दरवाजा हमारा ठंडा मतलब खुला हुआ है तो मटे हवा अंदर जाती रहेगी तो वो हवा बाहर भी आती रहेगी, इससे वो थोड़ा लेट क्या होता है, गर्म होता है। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा कि आपके बेसिक कंपोनेंट्स ये चीज़ जगह से नजर आते हैं कि ये आपके डिपेंड करता है और ओपन द टेम्परेचर, जो एक्सपोजर्स हैं कैसे आप वहां पे लगा रहे हो, आप 160 लगा रहे हो, 180 लगा रहे हो कि 120 लगा रहे हो, 100 लगा रहे हो, केवल 80 लगा रहे हो या 50 लगा रहे हो, तो कैसे मटेरियल को आपकी जरूरत है और आप ओवन के अंदर किस मटेरियल का यूज करना चाहते हो, किसको सुरक्षित करना चाहते हो, ये भी बहुत बड़ी पहलू होती है। ठीक, वही बात करेंगे अगले नंबर पे, the benefit of dry heat include good यहाँ से ये कहने का मतलब है कि भैया ये तो हमको बेनिफिट है ही है, क्या ये तो बेनिफिट है ही है, हम अपने मन के मुताबिक, क्या हम अपने मन के मुताबिक नेचुरल से हटकर कहीं ना कहीं मटेरियल को सुरक्षित रख रहे हैं, मटेरियल को टेम्परेचर दे रहे हैं। तो कह सकते हो इसका सबसे बड़ी बेनिफिट ये है कि इसका ओवन का सबसे बड़ा बेनिफिट है कि हम नेचर्स को, अ, कह सकते हो इग्नोर करके, नेचर को इग्नोर करने करके एक ऐसा सिस्टम, आइसोलेटेड सिस्टम बना लेते हैं। उस आइसोलेटेड सिस्टम में हम सही तरीके से मटेरियल को सुरक्षित कर पाते हैं। क्या करते हैं, मटेरियल को सुरक्षित कर पाते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। एंड यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ है, यहाँ पे अप्लीकेबल की बात कर रहा है कि हमारे पास ये जो मटेरियल है ये सबसे बड़ी चीज़ है कि जो लैब के अंदर, जो हमारे हॉस्पिटल्स हैं उनके अंदर जितने भी हमारे सर्जरी के मटेरियल होते हैं, सर्जरी के मेटल मटेरियल होते हैं, यानी कह सकते हो ऑपरेशन करने वाले जो मटेरियल होते हैं उनको सही तरीके से सुरक्षित रखने के लिए, उनको इन्फेक्शन से बचाए रखने के लिए, उनको सही तरीके से साफ सुथरा करने के लिए हम इनका यूज करते हैं। यानी सर्जरी के अंदर क्या सर्जिकल क्या जो हमारा सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स को, जो मेटल के सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको हम लोग रीयूज कर सके, क्या कर सकते हैं उनको, उनको हम लोग रीयूज कर सके बिना किसी केमिकल को लगाए, तो आप अच्छे तरीके से यहाँ पे हीट एयर ओवन का यूज कर सकते हो, ये आपके सही तरीके से काम करता नजर आएगा। वही बात करते हैं आगे, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आता है, इसका जो उपयोग है, क्या इसका उपयोग है, यहाँ पे कोई भी थर्मल क्या करते हैं इसको कहते हैं कि यहाँ पे कोई भी नॉन एक्वस, नॉन एक्वस देखो बोल रहा होगा आगे, यहाँ बोला इट आल्सो ठीक यूज्ड फॉर यहाँ पे स्टेलाइजिंग नॉन एक्वस थर्मो, क्या बोल रहा है, थर्मो स्टेबल लिक्विड्स, ठीक, यानी हम यहाँ पे कोई भी नॉर्मल तरीके से एक नॉन एक्वस लिक्विड को यूज कर सकते हैं, जैसे थर्मो स्टेबल लिक्विड्स हुआ, जैसे और उसके बाद थर्मो स्टेबल पाउडर हुआ, ठीक, इसको उपयोग हम लोग कर सकते हैं अच्छे तरीके से। तो वो मटेरियल जो है, जो मेटल हमारा मेटल का सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ये काफ़ी अच्छे तरीके से साफ हो जाता है और रीयूज के लिए पुनः तैयार हो जाता है। सोचो उतने महंगे महंगे उपकरण हैं, यदि हम उनको ठीक ठाक तरीके से साफ ना करें तो इन्फेक्शन बढ़ेगा। आपको इन्फेक्शन हुआ है नॉर्मली, किसी दूसरे को उसी कैंची से यूज हो रहा है, उसी छुरी से यूज हो रहा है, तो वो दिक्कत कर सकता है ना, इसलिए यहाँ पे हम इसका यूज लगातार करते आते हैं। वहीं बात करेंगे नंबर अगले पे, हमारे पास अगला क्या कह रहा है, हमने यहाँ पे देखा कि जो हमारे बैक्टीरियल कंडीशंस होते हैं, यानी ओवन के अंदर जो बैक्टीरियल यहाँ पे एंडोटॉक्सिन होता है, क्या बैक्टीरियल एंडोटॉक्सिन, जिसका एक नाम होता है छोटा सा, बैक्टीरियल एंडोटॉक्सिन को हम लोग क्या बोलते हैं, पायरोजेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पायरोजेंस। तो नोट कर लेना मिलोड इस चीज को, क्या इस चीज को आप नोट करना, आईएमपी लगा के नोट कर लेना, या फिर जो हमारे एमएससी के बच्चे हैं वो आपको एमसीक्यू के लिए नोट कर लेंगे कि पायरोगेंस क्या होता है या बैक्टीरियल एंडो जो टॉक्सिन्स हैं वो क्या होते हैं। तो बैक्टीरियल जो इंडोस टॉक्सिन्स होते हैं वो बैक्टीरिया द्वारा निकाला गया एक छोटा सा कह सकते हो लिक्विड जैसा मटेरियल होता है, जो कहीं ना कहीं पैथोजेंस के लिए यानी रोग के लिए आ, कह सकते हो रोग फैलाने के लिए कारगर होते हैं। यानी जो बैक्टीरिया होता है वो एंडोटॉक्सिन का जनरेस-, जनरेशन करता है, यानी जनरेट करता है, ठीक, और उनसे जनरेट जो होता है उसको पायरोजेंस बोलते हैं। तो इस पायरोजेंस को निकाले रखने के लिए, पायरोजेंस को पूरी तरीके से खत्म करने के लिए हम लोग कहीं ना कहीं यूज करते हैं किसको, हीट एयर ओवन को। क्या करते हैं, हीट एयर ओवन को यूज करते हैं, क्यों? क्योंकि उसमें से गर्म हवा निकलती है, हीट एयर निकलता है, तो जो हीट एयर है वो सही तरीके से लगातार काम कर रहा होता है। और बता दें कि ये जो पायरोजेंस, क्या पायरोगेंस होते हैं, इस पायरोगेंस को नॉर्मल किसी दूसरे मेथड से निकालना काफ़ी मुश्किल होता है, ठीक, क्योंकि यहाँ पे इनकी जितने भी ग्रोथ टेम्परेचर्स का, जहाँ इनका लास्ट टेम्परेचर जो है इसको हम लोग बफर टेम्परेचर कह सकते हो, यहाँ पे लास्ट जो टेम्परेचर होता है उस टेम्परेचर तक यदि हम सही तरीके से इसको गर्म करेंगे तो भी हमारा कहीं ना कहीं ये नॉर्मल हीट खत्म नहीं हो पाते, क्योंकि आप सरफेस, किसी भी मटेरियल के सरफेस को एक सरफेस गर्म कर सकते हो, लेकिन जो हीट एयर है ये हर एक सरफेस पे अंदर अंदर जाके घुस जाता है और वहां पे जितने भी हमारे पायरोगेंस होते हैं इस पायरोगेंस को सही तरीके से वो क्या करता है, नष्ट करता है। इसको पायरोजेन के नाम से भी जानते हैं, पायरोजेंस आप कह सकते हो। एंड सबसे बड़ी चीज है कि यहाँ पे कांच की बोतलें, कांच की बोतलों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। आप नॉर्मली उसको हीट तो कर नहीं सकते, जितने भी हमारे ग्लास सिस्टम्स होते हैं, ग्लास के इक्विपमेंट्स होते हैं, हम लोग उनको जनरली गर्म नहीं कर सकते, तो इसलिए कहीं ना कहीं हम लोग यहाँ पे एयर मतलब, अ, इसका कहीं ना कहीं ओवन का हम लोग लगातार यूज कर रहे होते हैं कि हम लोग ग्लास को भी सही तरीके से, अ, खत्म कर सके, उसको भी हम लोग स्टेलाइजिंग या स्टेलाइज कर सके। अब यहाँ पे स्टेलाइज का मतलब ये है कि उसको साफ करना, स्टेलाइज का मतलब साफ करना है। तो हम लोग यहाँ पे जितने भी हमारे ग्लास होते हैं हम लोग उसको भी, ग्लास के बोतल्स हैं, ग्लास के कहीं ना रॉड है, ग्लास के, अ, हमारे का डिस्पोजल्स हैं, तो उनको भी कहीं ना कहीं साफ करने के लिए, ठीक, उनको भी फिनिश करने के लिए सही तरीके से हम लोग हीट एयर ओवन का यूज कर रहे हैं, ठीक। और ध्यान देना, हम यहाँ पे जितनी भी गर्म हवाएं भरती हैं, स्टलाइज करते हैं, इस स्टलाइज को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑफसेट। क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं असेप्टिक। ऑप्सेटिक रूप से भरना होता है। ऑप्सेटिक रूप से मतलब एकदम हम लोग सही तरीके से उसको भर देंगे और अच्छे से उसमें हवा चली जाएगी और वो खत्म, का पूरा खत्म।
अब यहाँ पे क्या एक और मेथड बोल रहा है भैया कि हीट, यहाँ पे ड्राई हीट किल्स बाय क्या करता है भैया, ऑक्सीडेशन एंड हमारे पास प्रोटीन्स की जो डीनेचुरेशंस हैं एंड टॉक्सिक इफेक्ट हैं, ठीक, इन चीज़ों को हम लोग कहीं ना कहीं, ठीक, इलेक्ट्रोवोल्ट्स हैं, हम इनको ख़त्म कर देते हैं। यानी कह सकते हो कि हमारे गर्म हवाएं जो हैं वो ऑक्सीकरण और प्रोटीन विकृतिकीर्ण, यानी जो प्रोटीन का हमारे पास डीनेचुरेशन है और इनके और इलेक्ट्रोलाइट्स के ऊंचे स्तर के जो प्रभाव होते हैं उनको भी वो क्या करती है, मार देता है, यानी पूरे प्रभाव को ख़त्म कर देता है। यानी जितने भी मैटर के अंदर, यानी जितने भी इक्विपमेंट्स के अंदर, जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर हमारे पास ऑक्सीडेशन मटेरियल हो या फिर हमारा प्रोटीन का डीनेचुरेशन होता हो या फिर टॉक्सिक इफेक्ट वहाँ पे पड़ा हो, ठीक, इन चीज़ों को इलेक्ट्रोलाइट्स हो, ठीक, इनको हम लोग क्या करते हैं, ख़त्म कर देते हैं। हायर क्वालिटी, हायर लेयर तक हम खत्म कर देते हैं ताकि इनका कोई भी प्रभाव हमारे किसी भी दूसरे ऑर्गेनिज्म पे दूसरी बार ना पड़े। यानी हम लोग रीयूज करें, रीयूज करते समय वो पूरी तरीके से प्योर हो और नया हो और अच्छे तरीके से अगली बार काम कर सके। तो ये रहा एक जनरल इंट्रोडक्शन, काफ़ी टाइम लग गया, नो कोई बात नहीं। सबसे पहले बात करते हैं भैया कि हमारे पास जो हमारा हीट ओवन है यहाँ पे क्या-क्या होना चाहिए। ये देखो एक बंद बॉक्स दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है, एक ये बंद बॉक्स दिखाई दे रहा है, यही आपका हीट ओवन है। क्या है, यही आपका हीट ओवन है। इस हीट ओवन को हम लोग देखें तो यहाँ पे यूजुअली यूज किया जाता है कहाँ पे, स्टेरिलाइजेशन के, आ, बेसिस पे, और इसके बेसिक पार्ट्स होते हैं। क्या होते हैं, बेसिक कुछ पार्ट्स होते हैं, हम लोग आगे पढ़ेंगे भी कि जो बाहर के पार्ट्स दिखाई दे रहे हैं ये क्या होते हैं, क्योंकि आपको पहले बाहर के पार्ट से ही मतलब है, अंदर के पार्ट्स में तो बड़ा झमेला है, ठीक, क्योंकि उसके तो मैकेनिकल कॉन्सेप्ट आ जाएंगे, बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट आ जाएंगे, लेकिन इसको बाहर से देखने में क्या-क्या मिल सकता है उसके बारे में बात करते हैं, या क्या महसूस हो सकता है। सबसे पहले बात करते हैं, एक बड़ा सा चैम्बर होता है, सराउंडिंग चैम्बर होता है जिसको केस बोलते हैं, केस कंटेनिंग होता है, ठीक। ये हमारे पास कह सकते हो इलेक्ट्रिकल हीटर्स के रूप में काम करता है, यानी बड़ा सा ये देख रहे हो आप, एक बड़ा सा क्या क्या होगा, ये बड़ा सा एक केस होता है। क्या होता है, एक बड़ा सा केस होता है जो इसकी ऊंचाई होती है लगभग लगभग 20 इंच होती है। कितनी, 20 से 25 इंच इसकी ऊंचाई होती है, ठीक। मतलब हाइट की बात करें तो हमको लगता है इतना बड़ा होगा, क्या इतना बड़ा इसकी ऊंचाई होगी, तो आपके लैब में मिल जाएगा, देख लीजिएगा, रखा होगा, ठीक, सारे सारे लैब में, किसी कॉलेज के लैब में आपको मिल जाएगा ये। अब बात करते हैं भैया, पहला तो ये केस हो गया, इसका डब्बा हो गया जिसमें ये रखा गया है। दूसरे बारे में बात करें, दूसरे नंबर पे क्या कर रहा है, इस फैन होता है, इसके अंदर एक फैन लगा होगा। क्या लगा होगा, फैन लगा होगा। फैन किस लिए, क्योंकि भैया गर्म हवा कौन, गर्म हवा कौन देगा, गर्म हवा तो यही देगा ना, क्या गर्म हवा यही देगा। और फैन के बाद एक अलमीरा होता है, यानी छोटे-छोटे उसमें क्या लगे होते हैं, स्लैब लगे होते हैं, छोटे-छोटे खाने लगे होते हैं जिसमें आप बैटर को रख सकते हो, अलग-अलग इक्विपमेंट्स को, अलग-अलग जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको अलग-अलग ब्रैकेट में रख सकते हो ताकि हम उनको सही तरीके से मटेरियल को कर, खत्म कर सके। और यहाँ से हमारे पास है, यहाँ पे थर्मो कैप्सूल्स लगे होते हैं। क्या लगे होते हैं, थर्मो, इसको काउल्स बोलते हैं, थर्मो काउल्स लगे होते हैं, ठीक। ये जो हमारे पास थर्मो कॉफ्स होते हैं, ये क्या करते हैं भैया, ये सबसे बड़ी चीज़ है कि इसके अंदर टेम्परेचर को सही तरीके से बैलेंस करना, टेम्परेचर को सही तरीके से कम, कंप्लीट करना इनके लगे होंगे। और बड़ी चीज़ ये होती है कि इसमें टेम्परेचर के सेंसर लगे होते हैं। क्या होते हैं? टेम्परेचर सेंसर लगे होते हैं। टेम्परेचर सेंसर किस लिए? क्योंकि भैया पता तो लगाना पड़ेगा ना कि ये जो मटेरियल है कितना चल रहा है, या टेम्परेचर कितना इसमें आ रही है, या फिर हमको कितने टेम्परेचर की जरूरत पड़ती है। तो हमारा यहाँ पे एक टेम्परेचर सेंसर होता है जो ये बताता रहता है। ये दो वॉल्यूम होते हैं, एक ऑफ का होता है, एक डाउन का, मतलब एक क्लोज होता है, यानी एक ऑन ऑफ का होगा, और एक जो हमारे पास ये, अ, रोटर लगा होता है ये करता है टेम्परेचर को बैलेंस, यानी कितने डिग्री तक आपको गर्म करना है, ऐसे ऐसे भागेगा। इसमें तो मीटर नहीं लगा है, एक मीटर वाला भी आता है, उसमें मीटर लगा होता है, तो आप बढ़ाते रहोगे वो मीटर भागता रहेगा और बताता रहेगा कि इसके अंदर इतना टेम्परेचर है। और यहाँ पे door locking, door locking controls लगे होते हैं भैया। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ना, ये दरवाजा को बंद करने के लिए गुंडी लगी होती है दरवाजे जैसा, इसको डोर लॉकिंग कंट्रोल कहते हैं कि इसको बंद करना जरूरी है क्योंकि टेम्परेचर को अंदर बैलेंस करनी है, ये भी बात जरूरी हमको लगती है। ठीक, अब आगे बात करते हैं भैया, यहाँ पे जो ऑपरेट है, कैसे इसको ऑपरेट किया जाए। ऑपरेट करने का बड़ा टिटिम्मा है, टिटिम्मा का मतलब बड़ा मिनिमम तरीके से इसको ऑपरेट करना पड़ता है। जरूरी यहाँ पे छोटे-छोटे पॉइंट दिए हैं हम लोग ऑपरेट करने की, आप इसको देख लीजिएगा कि सही तरीके से ऑपरेशन कैसे करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि पूरे आर्टिकल्स में हम लोग क्या पढ़े कि जो हमारे पास यहाँ पे स्टरलाइज करने वाले मटेरियल हैं, पहले हम उसको क्या करें, उसको क्या ना करें, उसके साथ कार्डबोर्ड कैसे लगाए, पेपर एल्युमिनियम कैसे लगाए, कार्डबोर्ड लगाए कि एल्युमिनियम सीट लगाए, उनके अंदर क्या चीज़ है कि हमारे पास जो स्टरलाइज है, क्या स्टरलाइज करना है, स्टरलाइज की जाने वाले जितने भी मैटर्स हैं पहले उसको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि हमको इसको इसको स्टरलाइज करना है। तो स्टरलाइज करने वाले मटेरियल को पहले हम सेलेक्ट करते हैं और पहले सबसे पहले उनको कार्डबोर्ड या पेपर या एल्युमिनियम सीट से हम क्या करते हैं, उसको लपेट देते हैं। क्या करते हैं, लपेट देते हैं, या फिर उसको संलग्न कर सकते हैं, जोड़ लेते हैं ताकि उसके अंदर ले जा सके। सबसे पहले क्या करना है, फर्स्ट ऑफ फर्स्ट आपको जितने भी मटेरियल को इंक्लूड करना है उनके अंदर, जितने भी लोगों को यहाँ पे स्लाइस करना है उनको आप सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद उनको कार्डबोर्ड या पेपर या फिर जो एल्युमिनियम सीट है उसके द्वारा आप क्या करेंगे, ठीक, एल्युमिनियम के जो सीट होते हैं उनके द्वारा आप क्या करेंगे, उसको, अ, जोड़ लेंगे। उनके बाद हम लोग क्या करेंगे, फिर उसके बाद क्या करना पड़ेगा, देन ये तो काम करने के बाद हमको दूसरी चीज़ मटेरियल को अरेंज करना होगा, ठीक, इनके अंदर के हमारा एयर फ्लो किधर जा रहा है। यानी हम लोग कह रहे हैं क्या कि हमारे पास जो वायु का प्रवाह होता है, एयर का फ्लो होता है, एयर को फ्लो को सुनिश्चित करने के लिए सामग्रियों की व्यवस्था करेंगे। जिधर पंखा लगा हुआ उधर ही गाछ के मत रख देना, ठीक, ध्यान देना। जिधर मतलब जैसे कि आप इस चीज़ को ध्यान देना कि इतना बड़ा सिस्टम है, इधर लगा है फैन, ठीक, इधर लगा है फैन, आप पहले पहले जाओ सामान इधर ही रख दो, ऐसा कुछ नहीं होता। पहले सामान आप इधर रखोगे ना तो आप ऐसा मत रखना कि उसका दरवाजा जहाँ से फैन का एयर निकल रहा है उधर ही पूरा मटेरियल मत रख देना, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकती है। कभी वीडियो बनेगा तो मैं जाके बना दूंगा आपको, लैब के अंदर मेरा लैब है वैसे कॉलेज का, वहाँ पर मैं बना दूंगा।
आप देख लेना कि क्या होते हैं क्या नहीं होते। उसके बाद हम लोग को सबसे पहले बात करना होगा कि अरेंज करना होगा, जितने भी मटेरियल्स को हम लोग यूज कर रहे हैं उसको अरेंज करेंगे और ये चीज़ अरेंज करेंगे भैया कि हमारे जो एयर फ्लो है वो लगातार पूरे के पूरे ओवन में बना रहे, ठीक। अब बात करते हैं ओवन में मे बी अपर हीटेड मटेरियल्स को हम लोग क्या करते हैं। पहली बात यहाँ पे ये होती है कि सबसे बड़ी चीज़ होती है कि जो हमारे पास नॉर्मल टेम्परेचर वाले मटेरियल होते हैं, क्या नॉर्मल टेम्परेचर वाले मटेरियल होते हैं, उन वो पहले गर्म हो जाएंगे, इसलिए उनको लास्ट की ओर रखेंगे। ये चीज़ ध्यान रखना, जो जिसकी जैसी जैसी टेम्परेचर्स होंगी उनको वैतना दूर रखेंगे, यानी पंखे के पास में हम उसी वस्तु को रखेंगे या उसी मटेरियल को रखेंगे जिसका टेम्परेचर सबसे हायर होता हो, ठीक। इस चीज़ को ध्यान देना। तो जो हमारे पुअर हीटेड कंडक्टिविटी को दिखाते हैं उनको थोड़ा सा फ्लो रखेंगे, थोड़ा सा दूर रखेंगे, ठीक। और इस चीज़ को ध्यान देना सबसे बड़ी चीज़ होती है कि ओवन के अंदर, ठीक, मटेरियल का डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है और आप सही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करिएगा, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। किसी का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 100 डिग्री सेल्सियस है, किसी का मेल्टिंग पॉइंट 700 डिग्री सेल्सियस है या 500 डिग्री सेल्सियस है। यदि आप 700 को पीछे कर दिए और 100 को आगे रख दिए तो जैसे ही गर्मी लगेगी भैया ना 100 के ऊपर जाएगा तो जो मटेरियल रखे हो वो पूरा वहाँ पे गल जाएगा और पूरा आपका ओवन खराब हो जाएगा। ये चीज़ को ध्यान देना, पहले पता कर लेना कि जो मटेरियल हम यूज कर रहे हैं इसका मेल्टिंग पॉइंट कितना है। मेल्टिंग पॉइंट को कंप्लीट करने के बाद ही आप ओवन के डिस्ट्रीब्यूशन में या फिर सिंगल सिंगल यूज करिएगा, इसलिए कि हमारे पास जो हमारा ओवन के अंदर, ठीक, क्या ओवन के अंदर मिनिमम जो बात करें 40 डिग्री सेल्सियस दिया जाता है, यानी 40 डिग्री सेल्सियस के ऊपर 180 तक आप जा सकते हो, ठीक। तो आप पता कर लीजिएगा कि जो हम लोग मटेरियल यूज कर रहे हैं वो मटेरियल किस टाइप का है और कितना टेम्परेचर लेगा। बात करते हैं the temperature is allowed to fall, ठीक। हमको लगभग लगभग यहाँ की बात करें कि सबसे बेसिस पे सबसे पहले हम लोग यहाँ पे 40 डिग्री सेल्सियस का यूज करते हैं, क्या 40 डिग्री सेल्सियस का यूज करते हैं और उसको धीरे धीरे गिरने देते हैं। और ऐसा देते हैं कि जो कांच की सामानें होती हैं, क्या कांच की सामानें होती है, उनको गर्म करने के लिए लंबे समय तक गर्म किया जाता है, लेकिन उनको मिनिमम टेम्परेचर गर्म करते हैं ताकि वो टूटे ना। कांच के टेम्परेचर को यदि अचानक गर्म हवा दे दोगे तो वो चिड़क जाएंगे, यानी, अ, उसमें, अ, निशान पड़ जाएंगे और वो टूट सकते हैं। तो कांच के जितने भी, ठीक, क्या भी कांच के जितने भी मटेरियल होंगे, कांच को हम लोग जनरली कूलिंग पीरियड में रखते हैं ताकि उसको सही तरीके से हम ख-, अ, उसके अंदर जितने भी, अ, इन्फेक्शनस मटेरियल हैं, ठीक, पायरोजेंस की बात किया मैंने, उसको ख़त्म कर सके और ओवन के अंदर प्रवेश करते हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि सबसे पहले हम लोग 40 डिग्री सेल्सियस पे मटे-, मटेरियल को रखते हैं, ठीक, उसके बाद उसको धीरे-धीरे हम क्या करेंगे, गिराएंगे, टेम्परेचर को और नीचे लाएंगे। जब हमारा पूरा ओवन ठंडा हो जाएगा तो हम लोग उसमें कांच की बोतलें रखेंगे और सेट आउट करेंगे कि इस कांच के बोतल के लिए कितना मटेरियल रिक्वायर्ड है। अचानक किसी भी कांच के बोतल को, कांच के सामानों को आप अचानक टेम्परेचर नहीं देंगे, हो सकता है कि अचानक टेम्परेचर दे तो वो जो मैटर है वो टूट सकता है, यानी कांच की बोतलें जो है वो टूट सकती है। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक। आप इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, नहीं तो आपको भुगतना पड़ेगा। पूरा प्रैक्टिकल किए होंगे, पूरे प्रैक्टिकल में आपका सारा मेहनत खराब हो जाएगा लास्ट को छोड़ के, ठीक। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे हमारे पास पार्ट्स क्या होंगे और उनके फंक्शंस क्या होंगे। यानी जो हमारे पास एक ओवन यदि दिखाई दे रहा होगा सही तरीके से तो उसमें उसके पार्ट्स क्या क्या होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है पार्ट्स को जानना। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे इंटरनल कैबिनेट, मतलब सॉरी एक्सटर्नल कैबिनेट की, यानी बाहर से जो डिब्बा दिखाई दे रहा है, जो कैबिनेट दिखाई दे रहा है, जो खोल यानी कैप्सूल दिखाई दे रहा है, वो कैसा होगा। तो सबसे बड़ी चीज़ है यहाँ पे कैप्सूल के बारे में, तो बोल रहा है कि एक्सटर्नल कैबिनेट होता है जो मेड होता है, यानी बना होता है किससे, स्टेनलेस, यानी ये लोहे स्टील का बना होता है, ठीक। और कवर होता है, इसके अंदर क्या होता है, इनर चेम्बर पाया जाएगा, यानी इसके अंदर इनर चेम्बर होता है, लेकिन बाहर एक हमारा कैबिनेट दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा, कैबिनेट दिखाई देता है। और ये जो कैबिनेट होगा, क्या ये जो कैबिनेट होता है इसके अंदर हमारा इनर बॉक्स होता है जिसमें हम लोग मटेरियल को रखते हैं। ये चीज आप ध्यान दीजिएगा, ठीक। और ये जो स्टील का जो हमारा सीट है ये कवर करता है इंटरनल चैम्बर को। अब उसके बाद हमारे पास ग्लास सिस्टम्स होते हैं, ठीक। क्या होते हैं, ग्लास सिस्टम की बात करते हैं, इसको बोलते हैं ग्लास वूल। क्या बोलते हैं, ग्लास वूल, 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 ठीक, इसको वूल कहते हैं, ग्लास वूल आइसोलेशन। तो ग्लास वूल आइसोलेशन क्या है, बड़ी चीज ये है कि आंतरिक की जो कक्षाएं हैं, आंतरिक कक्षा मतलब बोला the space between the inner chamber and external cabinet, मतलब ये कह रहा है भैया कि सबसे बड़ी ये जो आ, हमारे बीच है, ये कह रहा है कि भैया ये अंदर वाला ए है, ये बाहर वाला जो है वो बी है, तो इसके बीच का जो ये खाली स्थान है ना, इसी की बात कर रहा है। इसमें क्या भर रहा है, इसमें ग्लास वूल आइसोलेशन की बात कर रहा है कि यानी इनर चैम्बर और आउटर चैम्बर या एक्सटर्नल चैम्बर और इनर चैम्बर के बीच के जो पार्ट्स होते हैं उनमें हम लोग एक मटेरियल फिलअप करते हैं। क्या करते हैं, एक मटेरियल फिलअप करते हैं। इसी मटेरियल को हम लोग ग्लास वूल आइसोलेशन का नाम देते हैं। ये किस लिए भरा जाता है, इसके बारे में बात करें, ये इसलिए भरा जाता है ताकि हम लोग मटेरियल को सही तरीके से जो गर्म हवा अंदर है वो बाहर के एटमॉस्फेयर से ना मिल सके और सही तरीके से अंदर के टेम्परेचर को बनाए रखे, ठीक। दूसरी सबसे बड़ी बात होती है भैया एक्सटर्नल मतलब इनर चैम्बर, देखो इसको कलर नहीं कर पाए, इनर चैम्बर ध्यान दीजिएगा। इनर चैम्बर क्या है, जो इनर चैम्बर होता है ये हीट एयर ओवन के मेड मतलब बना होता है, सॉरी हीट एंड ओवन के अंदर स्पेशली बना होता है। किसका बना होता है, ये भी आपका स्टील का बना होता है। क्या बना होता है, ये भी आपके स्टेनलेस स्टील का बना होता है। तो ध्यान दीजिएगा अंदर से चमकता हुआ दिखाई देगा हमारा प्यारा प्यारा ओवन। इस चीज को ध्यान दीजिएगा। और हमारे पास अगला है ट्यूबुलर एयर हीटर लगा होता है। इसके बड़ी चीज़ है कि ये क्या करेगा, यहाँ पे ट्यूबुलर एयर हीटर की बात करें तो भैया सबसे बड़ी चीज़ है कि ये हमारी जो दीवार होती है, जो इंटरनल चैम्बर होता है, क्या होता है, इंटरनल चैम्बर होता है, वहाँ पे हीट जनरेटर के रूप में काम करता है, जनरेट हीट। यानी ये जो हमारे पास टेम्परेचर जनरेट हो रहा होता है, जो हीट जनरेट हो रहा होता है, उसको जनरेट होने में मदद करता है। क्या मदद करता है हमारा कौन, ट्यूबुलर एयर हीटर्स। ठीक, उसके बाद हमारे पास अगला टॉपिक आ जाएगा मोटर, मोटर और ड्राइव ब्लोअर। यानी यहाँ पे सबसे बड़ी बात है, इसको ब्लोअर कहते हैं। क्या कहते हैं, ब्लोअर। ठीक, तो ये मोटर की बात करें तो मोटर ड्राइव हमारे पास ब्लोअर क्या है, ठीक, तो यहाँ पे ब्लोअर की बात करते हैं, ये हेल्प करता है यूनिफॉर्मली यहाँ पे circulating the air within the chamber. यानी सबसे बड़ी बात है ये हवा देने वाली, यानी एक मोटर होती है उसमें पंखे लगे होते हैं, वो लगातार जो टेम्परेचर बन रहा होता है यहाँ पे हीटर से, वो टेम्परेचर पूरे के पूरे ओवन के अंदर फैलाने का जो काम होता है वो कहीं ना कहीं यही कर रहा होता है। इसके बारे में आप ध्यान दीजिएगा। उसके बाद हमारे एक टेम्परेचर रेंज लगा होता है। क्या टेम्परेचर रेंज होता है, इस टेम्परेचर रेंज की बात करें भैया तो हमारे पास ये स्टैंडर्ड टेम्परेचर रेंज को सही तरीके से कंप्लीट करता है। और जो हमारा लेबोरेटरी हीट एयर ओवन होता है, इसमें हम लोग देखें तो 10 डिग्री सेल्सियस से जो मैक्सिमम है, यानी 10 डिग्री सेल्सियस से 150 डिग्री सेल्सियस तक देखा जाता है। बट आपको इसके ऊपर भी हम लोग कभी-कभी गर्म कर देते हैं, यानी गर्म तो नहीं करना चाहिए वैसे कह सकते हैं, कुछ लोग बढ़ा देते हैं मस्ती में, देखो क्या होता है, क्या कहते हैं, देखो क्या होता है। लेकिन अब के समय ऐसा देखा गया है कि आज के समय 200 से 250 डिग्री सेल्सियस के भी ओवन आने लगे हैं और आप अच्छे तरीके से काम को करने लगे हैं इसके बेसिस पे। यानी जो बेसिक ओवन होगा वो 10 डिग्री सेल्सियस से 150 डिग्री सेल्सियस तक, अ, कह सकते हो मूव करता हुआ नजर आएगा। लेकिन आज के समय हम लोग बना चुके हैं 200 से लेकर 250 डिग्री सेल्सियस तक के ओवन के बारे में। बात करते हैं नंबर अगले, अगला कुछ और है, टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है, टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है। अब ये देखो स्टूडेंट, जो टेम्परेचर सेंसर ये क्या करेगा, आपको नाम से पता चल रहा है कि ये टेम्परेचर को सेंस करेगा, टेम्परेचर को पहचान दिलाएगा कि भैया इसके अंदर जो मटेरियल है वो क्या है। यानी पूरे मेजरमेंट की बात करें, मेजर करता है किसके टेम्परेचर को, कहां पे, ओवन के अंदर, क्या पे, ओवन के अंदर, और उसको डिस्प्ले करता है। क्या करता है, डिस्प्ले करता है अपने कंट्रोलर जो स्क्रीन होता है, ठीक है, क्या होता है, बाहर के अंदर जो कंट्रोलर स्क्रीन लगा होता है, यानी ऊपर एक बड़ा सा चैम्बर होता है, उस स्क्रीन में पूरे टेम्परेचर को क्या करता है, ब-, आ, कह सकते हो चेकआउट करने के बाद यहाँ पे डिस्प्ले कर देगा कि आपके अंदर, आपको सूचित करता है कि ओवन के अंदर इतना टेम्परेचर, इतना टेम्परेचर चल रहा है और आप इसको इतने पे सेट आउट कर सकते हैं, ठीक। तो सेंसर हमारा पाया जाएगा। एंड हमारे पास यहाँ पे ट्रॉय और स्लॉट्स के बारे में बात करते हैं भैया। हमारे पास जो इनर वॉल होता है, क्या होता है, इनर वॉल होता है इसके अंदर, उसमें जो चेम्बर्स होते हैं उनमें ढेर सारे हमारे क्या होते हैं, एक स्लॉट लगा होता है। क्या होता है, स्लॉट लगा होता है। यानी स्लॉट इसलिए कि ट्रे को पकड़े रहे, यानी जो भी हम लोग इसमें अंदर ट्रे डाले, क्या डाले हमारे अंदर जो भी, आ, और ट्रॉय, आ, ट्रॉय बोलते हो इसको, ट्रे, अब भी ट्रे बोल सकते हो। तो ट्रे स्लॉट लगा होता है, इस ट्रे स्लॉट में हम लोग ट्रे को रख सकते हैं, जो भी मटेरियल रख, रखना चाहते हैं उस मटेरियल को रख सकते हैं। तो अब कभी-कभी जो बड़े वाले ओवन हैं उनमें ट्रे स्लॉट ज़्यादा होते हैं और जो छोटे वाले ओवन हैं इसमें ट्रे स्लॉट कम होते हैं, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। एंड हमारे पास है यहाँ पे PID temperature control. PID temperature control क्या है, ये मेंटेनेंस करता है टेम्परेचर को ड्यूरिंग द यहाँ पे एंटायर साइकिल, यानी पूरे साइकिल में टेम्परेचर को बैलेंस करने के लिए, क्या पूरे साइकिल में टेम्परेचर को बैलेंस करने के लिए और पूरे साइकिल में टेम्परेचर एक बराबर बनाए रखने के लिए ये टेम्परेचर को कोऑर्डिनेट एंड कंट्रोल करता है। क्या करता है, कंट्रोल करता है। और जितने भी हमारे टेम्परेचर अंदर ओवन के चल रहे होते हैं वो टेम्परेचर बाहर हमको दिखता हुआ नजर आ जाएगा, यानी ये भी डिस्प्ले करने का काम करता है। ठीक, आगे बात करते हैं लोड इंडिकेटर। ये बड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हमारे इन्वर्टर में, हमारे बैटरी में, हमारे ये जो बोर्ड चल रहा है इसमें लोड इंडिकेटर लगे होते हैं जो इंडिकेट करते हैं कि भैया मशीन पे लोड पड़ रहा है, इसको बड़ा बचा के रखना। ठीक, तो ये लोड टेम्परेचर होते हैं, ये इंडिकेट करते रहते हैं कि आखिरकार जो हीट एयर ओवन है, ओवन के अंदर ओवरलोड हो गया है, आप इसको थोड़ा खाली कर दो। आगे की ओर बात करेंगे, हमारे पास यहाँ पे मेन्स होता है, मेन ऑन ऑफ स्विच होता है, यानी एक ऑन ऑफ स्विच लगा होता है, उनसे उसकी सहायता से हम लोग ओवन को चालू और बंद कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास क्या लगा होगा, सेफ्टी पार्ट्स, एक तो सेफ्टी होगा, थर्मोस्टेट्स की बात करते हैं, थर्मोस्टेट लगा होगा, सेफ्टी थर्मोस्टेट क्या लगा होगा यहाँ पे, थर्मो सेफ्टी स्टेट लगा होता है। ये करता क्या है, हम लोग इसको जानते हैं ओवर टेम्परेचर। जब हमारे पास प्रोजेक्शन डिवाइस के अंदर, यानी इस डिवाइस के अंदर जब हम लोग ओवर टेम्परेचर दे दे, क्या करें, ज़्यादा सुरक्षा, मतलब हम लोग ज़्यादा टेम्परेचर यदि भूल के भी दे देते हैं तो ज़्यादा सुरक्षा देने में, ठीक, तो अंदर के जो सामान है, अंदर के जो उपकरण हैं, उनको सुरक्षित रखने के लिए यहाँ पे एक सेफ्टी कंडीशंस होता है। वहाँ से जितने भी हम लोग सिंपल्स डाले हैं उनको हम लोग सही तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, उनको सेव कर सक-, मतलब सेव कर सकते हैं। ये सेफ्टी डिवाइस की तरह काम करता है अंदर की ओर, यानी टेम्परेचर अचानक बढ़ा भी दिए तो कुछ टाइम बाद वो कट आउट हो जाएगा, यानी अपने पुनः डायरेक्शन में वो चला जाएगा। ओके, अब देखो अब ये हमारे पास ये लल्ला आ गया, मतलब हमारा पूरा हो गया। अब देखो थर्मोमोटर की बात करें भैया, क्या करें, थर्मोमोटर की बात करते हैं, ठीक। इसका जो मैंने फाइल दे रखा है आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे थर्मोमोटर लगा हुआ है, थर्मोमोटर यहाँ पे बताएगा। उसके बाद ये डबल वॉल चैम्बर होता है, ये हमारा एक्सटर्नल चैम्बर है, ये इंटरनल चैम्बर है, अभी बताया उसके बीच में। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ग्लास वोम आइसोलेशन भरा हुआ है, कहाँ पे, ये जो बीच वाला हिस्सा है ना इसी में भरा होता है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे ट्रे ऑफ सैंपल, यानी ये ट्रे लगा होता है, या इस ट्रे के लिए जगह पाई जाती है। और ये हमारे क्या लोग कहते हैं, ड्रो डोर लगा होता है, यानी ड्रो का यहाँ पे क्या होगा, ये बंद करने के लिए होता है कि इसको जब बंद करेंगे तो ये अच्छे से जाके वहाँ पे चिपक जाएगा। और यहाँ पे हमारा टाइमर होता है कि जो मटेरियल आप अंदर डाले हो वो कितना टाइम तक हो गया, ठीक। वहाँ पे हमारे टेम्परेचर कंट्रोलर लगा होता है, ये टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, ठीक। ये हमारे पास एक और टाइमर लगा होता है जो टेम्परेचर डायरेक्ट टेम्परेचर कंट्रोल कर रहा होता है। ये हाई लो हीटिंग स्विच होता है कि हम लोग इसको कितना हीट कर सकते हैं, कितना लो कर सकते हैं। एंड ये हमारे पास मेन स्विच होता है, ठीक, ऑन ऑफ करने के लिए। तो ये हमारा बना हुआ एक नॉर्मल हमारे पास ओवन होता है जो लैब में देखने के लिए मिल जाएगा। ये इसका इंटरनल पार्ट्स है, क्या है ये इसका इंटरनल पार्ट्स है, वो था इसका एक्सटर्नल पार्ट्स। तो इंटरनल पार्ट्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी आप जुटा लीजिएगा, ज़्यादा आपको जरूरत भी नहीं है और ज़्यादा आपको चाहिए भी नहीं। सबसे पहले बात करते हैं, यहाँ पे एक मोटर लगा होता है, direct device motor, drive motor होता है। यही मोटर क्या करता है, इसमें पंखे लगे होते हैं, क्या लगे होते हैं, पंखे लगे होते हैं। ये लगातार हवा को क्या करता है, इसके अंदर फैलाता रहेगा, ठीक। आइसोलेशन की बात मैंने किया था, जो आइसोलेशन देखो रहे ये इसके बीच में आइसोलेशन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। क्या, इसके बीच में आपको आइसोलेशन यहां से यहां तक देखने के लिए मिल जाएगा। एंड बाकी जो कैबिनेट है, यानी ये जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है ये पूरा कैबिनेट वाला हिस्सा है, यानी ये जो हिस्सा है ये क्या है, स्टील का आउटर कैबिनेट के रूप में पाया जाता है। और अंदर की ओर ये जो देख रहे हैं आप यहाँ पे ये क्या है, ये ट्रे स्लॉट है जहां पे आप ट्रे को सही तरीके से फंसा सकते हो। ये इनर लाइनर है, इसके रूप में कोई बड़ी चीज नहीं है। ये सिंगल डोर है, डबल डोर के कुछ डबल डोर आते हैं, कुछ सिंगल डोर आते हैं। यानी अब यहाँ पे क्या है, स्विच को बंद करना ओपन करना ये पहले के जमाने हैं, यानी आला मारा वाला जमाना है, तो यानी पहले वाले की बात करते हैं, इसके बारे में ज़्यादा नहीं। आगे बात करते हैं वर्किंग प्लेस की। वर्किंग प्लेस यानी वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में बात करें कि भैया वर्किंग प्रिंसिपल कैसा होगा, बात भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, इनकी कार्य करने की क्षमता क्या होती है, इनको भी बड़ा देखना जरूरी है, ठीक। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे इनकी कंडीशंस की, क्या इनकी कंडीशंस की। तो सबसे बड़ी चीज़ होती है कि जब भी हम लोग स्टरलाइजेशन करते हैं, क्या करते हैं, जब भी हम लोग स्टरलाइजेशन करते हैं तो स्टरलाइजेशन में ड्राई हीट करते समय सबसे बड़ी चीज़ होती है वहाँ पे उनको चलाना।
सबसे बड़ी चीज़ होती है कि उनको सही तरीके से कंट्रोल करना। मशीन कब तक ठीक तक चलते हैं, जब तक हम सही तरीके से उनको कंट्रोल कर सकते हैं तब तक तो मशीन ठीक ठीक चलते हैं, लेकिन जब कंट्रोल करना बंद कर देंगे, थोड़ा सा भी गलती करेंगे, यानी दुर्घटना घटी, सॉरी सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी। तो इस चीज़ को यानी जो भी इसको सही तरीके से कंडक्ट करेगा, क्या करेगा, जो भी ठीक तरीके से कंडक्ट करेगा, ऐसे लोगों को लैब में होना चाहिए, यानी एक बेहतर ऑपरेटर होना चाहिए जो उस सिस्टम के बारे में सही तरीके से जानता हो, ठीक। एंड बात करते हैं दूसरी चीज़ यहाँ पे है कि जो सरफेस के कंट्रोल होते हैं, टेम्परेचर कंट्रोल होता है, उनको हम लोग सही तरीके से कंट्रोल नहीं कर पाते। यानी जो भी मटेरियल हम अंदर रखे हैं, जो भी सतह पे रखे हैं, उनके अंदर क्या, उनके अंदर हम लोग मूल रूप से एक छोटे से लिक्विड का लेप करते हैं ताकि अच्छे तरीके से हम लोग उनको ख़त्म कर सकें। और सबसे बड़ी चीज़ होती है, नंबर अगले में कहेगा कि यहाँ पे होल ऑब्जेक्ट, यानी जितना भी हम लोग ऑब्जेक्ट लगाते हैं, अल्टीमेटली यहाँ पे बात कर रहा है कि टेम्परेचर को नीडेड होता है एक छोटे से प्लेस के लिए, यानी जहाँ पे हम लोग मटेरियल को लगा रहे हैं उस मटेरियल के लिए एक ऐसा टेम्परेचर दे, एक ऐसा आवश्यक तापमान दे जिससे वो अपनी टेम्परेचर को जान सके, अपने टेम्परेचर को ले सके और अच्छे तरीके से अपने आप को स्टरलाइज कर सके, ठीक। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा, ठीक। और यहाँ पे ड्राई हीट की बात करें, केसेस के अंदर most of the injury by oxidising particle, यानी सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे हमारे पास ये होती है कि इन गर्म हवाओं के जो कण होते हैं वो उस ऑक्सीकरण के द्वारा अधिकांश क्षति कण पहुंचानी है। यानी सबसे बड़ी चीज़ है कि जैसे हीट निकलता है, यदि हमारे पास हीट थोड़ा ज़्यादा है तो हमारे जो, अ, कहीं ना कहीं पार्ट्स होते हैं जो हम मटेरियल यूज करते हैं उनमें इंजरी देखने के लिए मिल जाता है, वो भी ऑक्सीडेशन के रूप में, यानी ऑक्सीडेशन बड़ा जल्दी होता है इनके अंदर, ठीक। और यहाँ पे प्राइमरी सेल का कंपोनेंट्स की बात कर रहा है, वो डैमेज हो सकता है, ठीक, ऑर्गेनिज्म मर सकता है। यानी हम लोग कोई भी चीज़ों को तेज़ी से गर्म कर रहे हैं, यदि टेम्परेचर कंट्रोल ना हो तो उसके अंदर जितने भी ऑर्गेनिज्म होंगे वो सही तरीके से जीवित नहीं रहेंगे, वो जीवित नहीं रह सकते। रीजन क्या है कि आप उनको ज़्यादा गर्म कर दिए हो तो अब उन पे बाद में एनालिसिस कैसे होगा, ठीक। अब अगला चीज़ है कि टेम्परेचर को हम लोग क्या कर सकते हैं कि सही तरीके से कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे हम लोग एलिमिनेट करने के लिए सबसे बड़ी चीज़ होती है कि रेजिस्टेंस लगाना पड़ता है। क्या लगाता है? रेजिस्टेंस के लिए बात करें कि हमारे पास जितने भी ऐसे स्पोर की बात करते हैं, जो हमारे बैक्टीरियल स्पोर की बात कर रहा हूँ मैं, एक्चुअली बैक्टीरियल स्पोर के अंदर यानी प्रतिरोधी जो बीजाणु होते हैं, स्पोर होते हैं, सबसे महत्वाकांक्षी होता है कि उनको ख़त्म करने ख़त्म करने के लिए टेम्परेचर जो होता है वो कम से कम एक घंटे तक यानी वन आवर्स तक आप टेम्परेचर को रखे रहेंगे, और क्या वन आवर्स यानी एक घंटे तक आप टेम्परेचर को रखे रहेंगे, तब हमारे पास जितने भी रेजिस्टेंस बैक्टीरियल कंडीशंस होता है तब हम लोग उनके स्पोर को कहीं ना कहीं ख़त्म कर पाते हैं और हम उनसे छुटकारा कर पाते हैं, ठीक। सबसे बड़ी बात अगले चीज़ की बात करें यहाँ पे कि हमारे पास यहाँ पे क्या है, यानी हम लोग कैसे यूज करते हैं, क्या कैसे यूज करते हैं ड्राई स्टेरिलाइजेशन को, यानी सूखा स्टेरिलाइजेशन क्या है, इनको कैसे यूज करेंगे, ठीक। तो सबसे बड़ी बात करते हैं originally use on heat air oven. हम लोग सबसे बड़ी बात है कि इस सिस्टम को कंप्लीट करने के लिए हमको हीट एंड ओवन चाहिए। मूल रूप से यहाँ पे हम लोग कहीं ना कहीं ड्राई स्टेरिलाइजेशन करने के लिए हीट एयर जो ओवन है उसका इस्तेमाल कर सकते हो और बाकी कुछ आपको करना नहीं है, ठीक। आगे बात करते हैं, यहाँ पे दूसरे नंबर में बात कर रहा है कि this method is a proper, ठीक। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, like glassware, powders, oil containing materials, metal materials, हम लोग इसके अंदर हम लोग क्या कर सकते हैं, स्टेरिलाइज, ड्राई स्टेरिलाइजेशन के अंदर हम लोग सबसे बड़ी चीज़ है ग्लास के जितने मटेरियल है उनको यूज कर सकते हो, पाउडर को यूज कर सकते हो, ऑयल कंटेनिंग मटेरियल को यूज कर सकते हो, एंड मेटल जो होते हैं, मेटल के मटेरियल्स होते हैं उनको भी हम ड्राई स्टेरिलाइजेशन कर सकते हैं, यानी सूखे विधि से सुखा सकते हैं, यानी फ्रेश दे सकते हैं, यानी फ्रेशनेस कवर करा सकते हैं। हीट एयर ओवन की बात करें, एक्ट यहाँ पे माइनर की बात करते हैं, सबसे बड़ी चीज यहाँ पे है storage inside the oven don't grieve melt down, यानी सबसे बड़ी चीज यहाँ पे है कि हम लोग कभी भी ओवन को इतने टेम्परेचर पे ना गर्म करें। क्या करें, हम लोग हीट एयर ओवन को इस तरीके से काम में काम लाते हैं या इस तरीके से काम करते हैं कि इसके अंदर रखने वाले जितने भी पदार्थ होते हैं, इसके अंदर पड़े हुए जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, वो मूल रूप से बात करें क्या इसके अंदर रखे जाने मेल्ट डाउन ना हो, उनमें कभी भी वो मेल्टिंग पॉइंट के अपने नीचे न आए, ताकि वो जो पदार्थ है उनका मेल्टिंग ना हो सके। तो ध्यान देना, इनके ओवन के अंदर कंट्रोल लगा होता है, सेंसर लगा होता है, टेम्परेचर सेंसर, जो पता करता है कि किसके मटेरियल को कितना टेम्परेचर चाहिए होता है, ठीक। इस चीज़ को एट यहाँ पे प्राइमरीली की बात कर रहा है कि यहाँ पे जो प्रिंसिपल एंड स्ट्रक्चर्स बनाए जाते हैं पूरे बॉडी का, क्या पूरे बॉडी का जो प्रिंसिपल एंड स्ट्रक्चर्स पे काम करता है, यानी जहाँ पे गर्म पदार्थ के बाहर, यानी ये ध्यान देना, जहाँ गर्म पदार्थ के बाहर और अंदर की जो अवस्थाएँ हैं उनको कहीं ना कहीं कंट्रोल वो कोऑर्डिनेट करने के लिए भी हम लोग ड्राई स्टेरिलाइजेशन की यूज कर सकते हैं, ठीक। सबसे बड़ी बात होती है यहाँ पे जो टर्म यूज किया गया है, क्या जो टर्म यूज किया गया है ड्राई स्टेरिलाइजेशन, ये प्रोसेस होता है प्रोड्यूसिंग के लिए perform by employing of the heat air, यानी जब लोग हम लोग शुष्क हवा, क्या जब हम लोग शुष्क हवा को नियोजित करके किसी भी सिस्टम के अंदर डालते हैं, किसी भी तंत्र के अंदर डालते हैं, तो उस चीज़ों को हम लोग ड्राई हीट और या फिर यहाँ पे ड्राई स्टेरिलाइजेशन का नाम दे देते हैं। तो इसके बारे में आप बता सकती है। देखो जितने भी बीएससी के स्टूडेंट्स हैं, क्या थे बीएससी के जितने स्टूडेंट्स थे उनके लिए तो काम हो गया, उनके लिए तो उतना ही था। अब हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा एमएससी के लिए, ठीक, किसके लिए, एमएससी लेवल तक की बात करें तो यहाँ पे बात कर रहा है इसके अंदर क्या होते हैं, शिफ्ट्स हीट लगे होते हैं, एयर शिफ्ट हीट लगे होते हैं। सबसे बड़ी बात है कि जहाँ से जो गर्म हवाएं होती हैं उनके जो चेम्बर्स होते हैं उनके पूरे इलाके में फैलने के लिए उनमें छोटे छोटे शिफ्ट्स होते हैं, ठीक, ये चीज़ है। अब जो गर्म हवाएं निकल रही होती है, क्या जो गर्म हवाएं निकल रही होती है वो पूरे चेम्बर में ट्रेवल करती हैं, क्या करती हैं, पूरे चेम्बर में ट्रेवल करती है और ग्राउंड लेवल पे भी जाती है और अपवर्ड पे भी जाती है और सर्कुलेशन के बेसिस पे पूरे चेम्बर में वो लगातार फैलती रहती हैं, ठीक। अब बात करते हैं दिस करंट फ्लो, ठीक, सबसे बड़ी चीज़ है यहाँ पे कि एक करंट फ्लो कर रहा होता है, यानी एक धारा, यानी जो हवा होती है, ठीक, वर्तमान में ऐसा देखा जाता है कि जो हवा होती है वो पूरे के पूरे बॉडी के अंदर यानी होल चैम्बर के अंदर फैल जाएगी और वहाँ से मटेरियल को सही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट, यानी हवाओं को चारों दिशाओं में सही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करेगी। और यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ होती है कि मोस्ट जो स्टरलाइजेशन होते हैं उनमें सबसे बड़ी चीज़ होती है उनके यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस, फैसिलिटीज़ की एंड नीडेड होती है पार्टिकल्स की, एंड सबसे बड़ी चीज़ होती है यहाँ पे पार्टिसिपेट की, यानी ये जो हमारे पास हीट ओवन है ये पार्टिसिपेट करता है। सबसे बड़ी चीज़ मेडिकल लेबोरेटरी के अंदर ज़्यादा देखने को मिलता है, क्या मेडिकल लेबोरेटरी के अंदर ज़्यादा दिखता है, और जो स्टरलाइजेशन का मेथड है वो लेबोरेटरी के अंदर ज़्यादा मिलता है मेडिकल के, इसलिए क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा काम इसका कराया जा रहा है, यानी ज़्यादा काम इसका हो रहा है। यानी जितने भी एमबीबीएस के स्टूडेंट्स होंगे, जितने भी नर्सिंग के स्टूडेंट्स होंगे, उनको ये चीज़ ज़रूर कराया जाएगा, और जितने भी लेबोरेटरी वाले स्टूडेंट्स होते हैं, डीएमएलटी वाले, उनको भी ये चीज़ कराया जाता है। वैसे भी हम लोग बीएससी वाले हैं, हम लोग एमएससी वाले हैं, तो हम लोगों के भी कराया गया है, तो हम लोग का तो बेसिक चीज़ें हैं, तो हम लोग को तो कराया ही जाना चाहिए, ठीक। अब देखो सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे और आ जाएगी कि एप्लीकेशंस क्या क्या है, लगभग हम समाप्ति की ओर है। एप्लीकेशंस की बात करते हैं, ठीक, तो एप्लीकेशन क्या है, इनका यूज कहाँ करते हैं भैया। सबसे बड़ी चीज़ कि ग्लास के मटेरियल को यूज करने के लिए जो एन नाइन्टी फाइव, देखो अभी कोविड हुआ था ना, तो कोविड में एन नाइन्टी फाइव मास्क जो था उनको भी आप सही तरीके से अप्लाई, हम लोग क्या करते थे, साबुन लेके उसको, शैम्पू लेके उसको धो डालो, एन नाइन्टी फाइव को धोया नहीं जाता, उनको सुखाया जाता है, वो भी कहाँ पे, एयर हीट ओवन के अंदर। कहाँ पे, ही एयर हीट ओवन के अंदर। तो ध्यान देना एन नाइन्टी फाइव को भी स्टरलाइज कर सकते हो, और जो हमारे जनरल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं आप उनको भी स्टरलाइज कर सकते हो यहाँ पे। एंड हम लोग पैकिंग करने के लिए एंड लाइफ साइंस वाले स्टूडेंट जितने भी होते हैं उनको, एंड माइक्रोबायोलॉजी लेबोरेटरीज में काफ़ी ज़्यादा यूज हो रहा है, ऐसा कुछ है नहीं कि नहीं यूज हो रहा है, तो एक तो यूज आप बचा कर रखना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। अभी देखो अगला जो यूज है वो केमिकली प्रोसेस में, और जो हमारे फार्मा इंडस्ट्री है, क्या फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है वहां पे यूज हो रहा है, फूड में यूज कर रहे हैं, बेवरेज यानी पेय पदार्थ, यानी जो अल्कोहल बनाने वाले लोग हैं, अल्कोहल इंडस्ट्री है, बेकरी इंडस्ट्री है, वहां पे काफ़ी अच्छे तरीके से इसको यूज कर रहे हैं। टेक्सटाइल इंडस्ट्री यानी जो कपड़ा उद्योग है, कपड़े उद्योग में भी हम लोग लगातार यूज कर रहे हैं, तो याद रखना, ठीक। फार्मास्यूटिकल सबसे बड़ी चीज है क्या, फार्मा केमिकल, केमिकल की बात कर रहे हैं, chemical and pharmaceutical industry, food beverage material industry and textile industry के अंदर हम लोग हीट एयर ओवन को लगातार यूज कर रहे हैं, ठीक। अब अगली बात करते हैं, बोलता है इट हेल्प इन द यहाँ पे एलिमिनेशन, ठीक, मॉइस्चराइजर यानी किस लिए भैया कि जो हमारा उमस होता है, उमस को हम लोग ख़त्म कर सके, एलिमिनेट कर सके, इसलिए हम लोग किसके लिए कैरिंग करते हैं, किसके लिए, ड्रिंकिंग के लिए हम लोग यूज कर सकते हो, किसके लिए ड्रिंकिंग कैरिंग करते हैं, यानी अलग अलग तरीके से अलग अलग चीज़ों को इसको यूज किया जा रहा है, यानी ड्राइंग है, ब्रेकिंग है, ठीक, इन चीज़ों के लिए, क्राउनिंग है, इन चीज़ों के लिए लगातार हम लोग यूज कर रहे हैं। एंड सबसे बड़ी चीज़ है आल्सो यूज फॉर द यहाँ पे मेजरमेंट ऑफ मिक्स लिक्विड, ठीक, जो हमारे पास मिक्स लिक्विड होता है, ठीक, उनको भी यूज करने के लिए, जिसको हम लोग एम एल एस एस कहते हैं, इनको भी हम लोग क्या कर सकते हैं, मेजरमेंट, इनके टेम्परेचर को मेजरमेंट करने के लिए, इनको सही तरीके से बैलेंस करने के लिए हम लोग इनको यूज कर रहे हैं। ये चीज़ आप याद रखिएगा। और सबसे बड़ी चीज़ है, ये कहाँ पे जितने भी शराब वराब नहीं है, अल्कोहल वाला, वो दारू की बोतल वाली, वो वाली यहाँ करते हैं लोग, ठीक। आगे अब सबसे बड़ी चीज़ है कि लेबोरेटरी के अंदर तो हम यूज करेंगे, हॉस्पिटल के अंदर यूज करेंगे, किस लिए, स्टोर मटेरियल के रूप में। भैया वहाँ पे ढेर सारा मटेरियल स्टोरेज है, ऐसी भी दवाएं हैं जो टेम्परेचर पर रखी जाएंगी, ऐसी भी दवाएं जो ठंडी जगह रखी जाएंगी, तो उनके टेम्परेचर को सही तरीके से कंप्लीट करने के लिए, उनके टेम्परेचर को सही तरीके से बनाए रखने के लिए हम लगातार यूज कर रहे होते हैं, ठीक। तो ये रहा आज का क्लास, हमने पढ़ाया आपको ओवन के बारे में कि आखिरकार ओवन क्या है और हीट एयर ओवन क्या है। हमने इसके सिस्टमेटिक तरीके से आपको हर एक पार्ट्स को क्लियर कराया। तो कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा। इसके आगे भी दो तीन स्लाइड्स हैं, लेकिन वो टाइप्स के बारे में है, तो मैं आपके कोर्स के अंदर आपको स्लाइड दे दूंगा, आप उसको पढ़ लीजिएगा, वहां पे आपको कंप्लीट हो जाएगा। वैसे सभी को थैंक्स कि आप पूरा वीडियो जो भी देखा होगा, और बाकी लोग भाग गए होंगे उनको तो सीखने के मिला ही नहीं होगा। तो चलते हैं, ये डेमो क्लास रहा यूट्यूब चैनल और Facebook Page के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में लेके अपने अगले लेक्चर क्लास को। तब तक के लिए take care, bye bye and जय हिंद।